Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian medical lecture. Inflammation, मैंने आपको थंबनेल में बोला था सूजन की हम बात करने वाले, बिल्कुल ऐसी Inflammation एक ऐसी कंडीशन जिसमें दर्द हो, गर्म लगे, सूजन आए, लाल बन जाए, उस प्रकार जैसे लाल बन जाता है, बम्प हो जाता है, सूजन आ जाती है, ये सब चीजें एक साथ में होती है जिसे हम लोग Inflammation कहते हैं। एक एक दवाई देखेंगे, हिंदी प्लस इंग्लिश में डिस्कस करेंगे, सारी चीज हम लोग एक एक करके समझने वाले हैं आप यहाँ पर, ठीक है। देखिएगा Inflammation एक्चुअल में क्या होती है। Inflammation, Inflammation ऐसी प्रक्रिया होती है जब कोई अपराजक तत्व शरीर के अंदर आता है तो हमारा शरीर उसके विपरीत इम्यून सिस्टम बनाता है उसको खत्म करने के लिए, जिससे सूजन आती है, Inflammation होता है, दर्द होता है, ठीक है। देखिएगा inflammation is a response of body against foreign particle, मतलब फॉरेन पार्टिकल के अगेंस्ट हमारी जो बॉडी है एक रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करती है जिसे हम लोग Inflammation के नाम से सिंपली जानते हैं। देखिएगा Inflammation एक्चुअल में क्या है, दर्द होना, गर्म जगह रहना, रेडनेस होना और सूजन होना, ये सारे लक्षण आपको एक साथ दिखाई देंगे। सूजन होता है तो दर्द भी होता है, लाल भी पड़ता है और आपको सिंपली वहां पर रेडनेस लाल लाल भी हो जाता है, गर्म भी रहता है, वो जगह गर्म रहती है सूजन वाली, ठीक है। इसको हम लोग Inflammation के नाम से सिंपली जानते हैं। देखिएगा आगे बढ़ता हूं, कॉजेस यानी कि कारण क्या हो सकते हैं। सबसे पहले फिजिकल कारण देख सकते हैं, बर्न, ट्रॉमा, रेडिएशन, ठीक है, यानी कि बर्न यानी कि जल गया हो तब भी ऐसा हो सकता है, ट्रॉमा की वजह से हो सकता है, रेडिएशन कोई हम कंटिन्यूअसली किसी रेडिएशन थेरेपी को स्किन पे लिया हो तब होगा, हो, हो गया हो, वो उस कारण से भी हो सकता है। ये रेडनेस, सूजन आना, ये दिक्कत है। बायोलॉजिकल कारण यानी कि किसी प्रकार ने बैक्टीरिया ने संक्रमण कर दिया हो, यानी कि पिंपल, फुंसी उंसी आप जानते हो, फूट जाता है, रेडनेस हो जाती है, गर्म रहती है, वो पिंपल जो बम्प होता है, सूजन आती है, ये सारी चीजें आपको उस पर होती है। विषाणु का वायरल का इन्फेक्शन में भी आपको हो सकता है, जैसे कि चिकन पॉक्स वगैरह आपने देखा होगा। आगे बढ़ते हैं, रासायनिक यानी कि कुछ केमिकल यानी कि कोई टॉक्सिन्स हमारे हाथों पे गिर गया, टॉक्सिन यानी कि जहर वहर गिर गया हो, पॉइजन यानी कि जहर गिर गया हो हमारे हाथों पे, या फिर इम्यूनोलॉजिकल, इम्यूनोलॉजिकल मतलब ए जी ए बी एंटीजन और एंटीबॉडी की जब रिएक्शन होती है शरीर में तब भी इस तरह की चीजें देखने को मिल सकती है। कुछ कारण है जो Inflammation का कोज बनते हैं। प्रकार देखो, दो प्रकार की Inflammation यानी कि जो सूजन की हम बात कर रहे हैं, दर्द, लालपन की, गर्म रहने की, दो प्रकार से होते हैं। एक होता है एक्यूट Inflammation, एक होता है क्रोनिक Inflammation. एक्यूट और क्रोनिक में सिंपल अंतर मैं यहीं बता दूं, आगे भी एक्सप्लेन करूंगा। एक्यूट का मतलब होता है कि अभी अभी रात में मेरे को किसी कीड़े ने आया और काट लिया, तो क्या हुआ, कीड़े काटने से सूज गया, लाल हो गया, खुजली भी चल रही है, दर्द भी हो रहा है, ये हुआ एक्यूट। क्रोनिक की बात करूं, आज मुझे कीड़े ने काटा, दो तीन महीने तक सही नहीं हो रहा है वो, तो वो क्रोनिक बन गया, यानी कि नासूर जिसे आप लोग कहते हो, घाव टाइप का बन गया, मतलब वो बहुत दिनों तक चलेगा, दो तीन महीने पुराना, उसे हम लोग क्रोनिक कहेंगे। अभी अभी हुआ है उसे हम लोग एक्यूट कहेंगे। देखिएगा ये एक्यूट Inflammation यह प्रक्रिया कुछ समय तक चलती है, ठीक है, it is short term process. अभी कीड़े ने काटा और फिर 24 घंटे में वो सही भी हो जाता है। मधुमक्खी आती है, काटती है, सूज जाती है, गर्म रहता है, लाल रहता है, परंतु 24 घंटे के बाद वो ठीक हो जाता है, ठीक है। यह प्रक्रिया कई भी, आ, कोई भी आ, कोई भी इन्फेक्शन और होने के एक से दो घंटे के बाद चालू हो जाती है। It is a process start after one to two hour, यानी कि काटा अभी जैसे एकदम काटने पे कभी-कभी कुछ एकदम कुछ भी Inflammation, जैसे मैं कीड़ों का एग्जांपल बता रहा हूँ, इसमें थोड़ा जल्दी आ जाता है, परंतु कुछ कुछ Inflammation ऐसी होती है जो थोड़ी देर, जैसे कि मैं चल रहा हूँ और मैं एकदम गिर गया, मेरे पेड़ मुड़ गया, तो दिन में तो आप अच्छे खासे घूमोगे पर शाम को आपका पैर अम जाएगा, सूजन आ जाएगी, बम्प हो जाएगा, शाम तक उसका असर देखने को मिलेगा। आप चाहे इंजरी की बात कर लो, अगर क्या हुआ आपको जैसे कि कोई कांटा एकदम चुभा तो आपको इमीडिएटली असर नहीं मिलेगा, आपको एक दो घंटे के बाद में मिलेगा। और याद रखना Inflammation का सबसे मेन कॉजेज जो माना जाता है हिस्टामिन को माना जाता है, इसलिए उसके H two histamine blocker medicine दी जाती है, ठीक है। क्रोनिक Inflammation, क्रोनिक Inflammation कई महीनों तक चलती गई। जी सूजन की बात कर रहा हूँ, दवाइयाँ बिल्कुल मैं डिस्कस करूंगा, आप थोड़ा सा इसको समझिएगा। क्रोनिक Inflammation कई महीनों तक चलती है, क्रोनिक Inflammation बहुत समय तक चलेगी। जैसे कि कुछ कारण होते हैं जो कि क्रोनिक Inflammation को और आगे बढ़ा देते हैं। कुछ कारण होते हैं जैसे कि उम्र का ज़्यादा होना, ओल्ड एज, यदि कोई बुढ़ापे में है तो उसको सूजन लंबे समय तक रहेगी, ठीक होगी ही नहीं। ज़्यादा मोटापा, कोई व्यक्ति हेल्दी है, मोटा है, फैटी है तो उसको लंबे समय तक Inflammation चल सकती है, सूजन लंबे समय तक रह सकती है। धूम्रपान, यदि कोई स्मोकिंग, अल्कोहल वगैरह जैसे नशे करता है तो उसको भी Inflammation लंबे समय तक चल सकती है। जैसे कि कुछ बीमारियों में क्रोनिक Inflammation, जैसे कि अस्थमा, अस्थमा एक प्रकार का Inflammation ही होता है जो कि लंबे समय तक चलता है। कैंसर बहुत लंबे समय तक चलता है, शुगर डायबिटीज में लंबे समय तक चलता है, या फिर ट्यूबरक्लोसिस, ये सब Inflammation से गई ये लंबे समय तक चलने वाली क्रोनिक Inflammation की बीमारियां होती हैं। आइए देख लेते हैं सूजन, दर्द वगैरह कम करने के लिए कौन-कौन सी मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। सबसे पहले फ्लोरवेल के नाम से आपको एक Medicine मिलती है। कंपोजिशन की बात करूँ तो इसमें फ्लोरबेप्रोफेन पाया जाता है, सबसे अच्छी Medicine है, काफी अच्छा काम करती है, दर्द को तो कम करती है, सूजन को भी नियंत्रित करती है। Ibuprofen it is mainly use in orthopaedic patient, यानी कि अस्थि वाले जो मरीज रहते हैं ऑर्थोपेडिक पेशेंट में ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। स्वेलिंग और दर्द, यानी कि किसी को घुटने की दर्द है, घुटने की सूजन है, घुटनों का दर्द है, उस कंडीशन में आइबुप्रोफेन काफी अच्छा काम करती है। डोजेस की बात करूँ, सौ एम जी की ओडी दिन में एक बार दी जाती है। प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड Medicine है, आप इसको बढ़ा भी सकते हो डोजेस पेशेंट की कंडीशन, दर्द, सूजन के अकॉर्डिंग।
ये आती है फ्लूरवेल हंड्रेड की, ये सौ एम जी की टैबलेट है, ठीक है, दस इंटू दस गोली का पर्चा आता है, ठीक है। वेल्सन फार्मा के द्वारा बनाई जाती है। आइब्यूप्रोफेन कंपोजिशन है, फ्लूरवेल के नाम से मिलती है। अस्थि वाले मरीज जो होते हैं उनको ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है, ऑर्थोपेडिक पेशेंट में मोस्टली इस्तेमाल यही की जाती है। आगे बढ़ता हूं मैं, नेक्स्ट Medicine आती है फ्लूर। फ्लूर क्या होता है, इसमें भी फ्लूर भी प्रोफेन पाया जाता है। फ्लोर भी प्रोफेन ये स्वेलिंग, यदि आंखों में किसी प्रकार की सूजन है, आंखों में किसी प्रकार की Inflammation है, तो फ्लोर भी प्रोफेन यानी कि फ्लूर के नाम से मिलेगी। स्वेलिंग इन आइस, आंखों में सूजन, आंखों में दर्द यदि किसी मरीज को रहता है तब इस्तेमाल बीडी दिन में दो बार इसमें एक एक या दो दो ड्रॉप मरीज को डाल सकते हैं। फ्लोर भी प्रोफेन फ्लूरवेल के नाम से, फ्लूर, फ्लूर के नाम से मिलती है। कंपोजिशन की बात करूँ, एन एलर्जेंस के अकॉर्डिंग काम करती है, ठीक है, उसके याद रखिएगा फ्लोरबिप्रोफेन फ्लूर के नाम से मिलती है, आंखों की Inflammation, आंखों की सूजन में काम करती है, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं, नेक्स्ट Medicine आती है आपके ब्रूफेन। ब्रूफेन के नाम से तो मार्केट में मिलती है। आइब्यूप्रोफेन कंपोजिशन इसके अंदर पाया जाता है। आइब्यूप्रोफेन ही होता है, ये बॉडी स्वेलिंग, यदि शरीर में किसी प्रकार की कहीं भी सूजन हो तो काम करेगी। Swelling in pain and ovary and uterus, यदि आपको यूट्रस में या फिर ओवरी में किसी प्रकार का दर्द है, ओवरी में सूजन वगैरह लग रही है, उस कंडीशन में भी इस्तेमाल की जाती है। डोजेस की बात करूं तो 200 सौ एम जी बी डी दिन में दो बार इस्तेमाल की जाती है। ब्रूफेन के नाम से मिलती है, ब्रूफेन 200 और Brufen ibuprofen tablet composition Indian pharmacopoeia है, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट Medicine आती है हमारी नेप्रोजिन। नेप्रोजिन भी काफी अच्छा इस्तेमाल करती है और काफी अच्छा इफेक्ट ये करती है। नेप्रोजिन जो होती है, नेप्रोजिन की अगर बात करूं मैं तो बॉडी स्वेलिंग और बॉडी पेन, शरीर की कोई भी सूजन में काम करेगी और शरीर के किसी भी प्रकार के दर्द को, हेडेक वगैरह हुआ या बॉडी में और कहीं दर्द हो रहा उसको अच्छे से मेंटेन करके रखती है। डोजेस की मैं बात कर लूँ तो 500 सौ एम जी की बीडी, याद रखिएगा इसको ओडी दीजिएगा, पर अगर ज़्यादा लगे प्रॉब्लम तो बीडी आप इस्तेमाल कर सकते हो पेशेंट के अकॉर्डिंग। कंपोजिशन इसमें नेप्रोक्सिन, नेप्रोसिन के नाम से मिलती है, बॉडी स्वेलिंग और बॉडी पेन में ये काम करती है। नेक्स्ट आती है प्रिक्सोडीटी। प्रिक्सोडीटी जो होती है, प्रिक्सोडीटी भी काफी अच्छी, प्रिक्सोडीटी भी चूंकि है काफी अच्छा काम करती है। प्रिक्सोडीटी में कंपोजिशन की बात करूं तो प्रोक्सो, प्रोक्सिकैम कंपोजिशन पाया जाता है। जॉइंट की स्वेलिंग और दर्द, यदि घुटनों में किसी प्रकार का दर्द और सूजन आपको देखने को मिले तब इसका इस्तेमाल कर सकते हो, जोड़ों की सूजन और दर्द में। बात करूं दो सौ, बीस एम जी बी डी यानी कि बीस एम जी की टैबलेट होती है, दो बार इस्तेमाल की जा सकती है और वैसे एस ओ एस देते हैं पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग उसकी जरूरत के अकॉर्डिंग। गाइस ये छोटा सा टॉपिक था जो कि सूजन के ऊपर मैंने बनाया, कुछ कमेंट्स आई थी। इस तरह की और भी डिटेल सीखनी है सिंपली आप हमारा प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन है, यहाँ से हम आपको हमारी बुक प्रोवाइड करते हैं, तीन बुक बट पीडीएफ के रूप में देते हैं। और भी बहुत सारे पूरा ये कोर्स है वहाँ पे जो आपको सारी चीज़ें मिलेगी। 950 प्राइस है, ये वाला कोर्स रहेगा 950, इसमें बुक के साथ में पूरा ऑनलाइन Medicine डिसीज ट्रीटमेंट से रिलेटेड पूरा कोर्स प्रोवाइड करते हैं हम लोग। साथ में एक साल की वैलिडिटी देते हैं, एक साल तक नया कंटेंट भी देते हैं। इसमें ऑलरेडी बहुत सारा डला हुआ कंटेंट है, परंतु फिर भी आपको एक साल तक नया कंटेंट मिलेगा विथ साथ में हम लोग सर्टिफिकेट भी आपको इसमें प्रोवाइड करते हैं बेसिक एक्सपीरियंस नॉलेज के लिए। आई होप कि आपको इतना चीज़ समझ में आएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट बॉक्स में भी लिंक है, आप वहां से भी जाकर डायरेक्टली इसको परचेस कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें पूरी Medicine disease related treatment infection से ही चीज़ें आपको मिलेगी। Thank you for watching guys, your Indian Medical Lecture.